नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम जानते ही हैं कि फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डे सेल और अमेजन की the great Indian festival season sale start हो रही है दोस्तों ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर से। मेंबर्स के लिए एक दिन पहले यानी कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर से। अब डील्स तो दोस्तों यहाँ पर आपको रिवील होते हुए देखने को मिलेंगी 16 से 16, 17, 18 यहाँ पे कैलेंडर दिया गया है। लेकिन ये क्लियर हो गया है दोस्तों कि कौन कौन से स्मार्टफोन पे आप देख सकते हैं अमेजन पे भी और फ्लिपकार्ट पे भी ये क्लियर हो गया है कि कौन कौन से स्मार्टफोन्स पे डील आने वाली हैं। तो फिर आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि इनका प्राइसिंग क्या हो सकता है और क्या आपको ये स्मार्टफोन खरीदने चाहिए इन प्राइसिंग के साथ में या फिर नहीं, या फिर और कौन से बेहतर स्मार्टफोन अवेलेबल हैं इस प्राइस रेंज में। तो चलिए फिर अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। लेकिन आज की इस वीडियो में दोस्तों अमेजन की डील्स को कवर करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में फ्लिपकार्ट की डील्स को। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं दोस्तों अमेजन के साथ में। अमेजन पे भी दोस्तों काफ़ी अच्छे फ़ोन्स अवेलेबल हैं इस बार और अच्छी डील्स भी हमको यहाँ पे देखने को मिलने वाली हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा दोस्तों बैंक ऑफर। अमेजन पे इस बार बैंक ऑफर है एसबीआई कार्ड का, डेबिट कार्ड भी हो सकता है, क्रेडिट कार्ड भी हो सकता है। यहाँ पर आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन हाँ ये कैपिंग अलग अलग फ़ोन के हिसाब से होती है तो वो हमको चेक करना होगा आगे। अब चलते हैं डील्स के ऊपर। तो सबसे पहले हमको देखने को मिल रहा है दोस्तों Samsung Galaxy M thirty five five G जो कि लेटेस्ट लॉन्च हुआ है। इसका करंट प्राइसिंग मैं आपको बता दूं करीब बीस हज़ार के आसपास होता है, उन्नीस हज़ार बीस हज़ार के आसपास होता है। और ये आपको डील में मिलने वाला है दोस्तों लगभग सोलह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। और इस प्राइसिंग के हिसाब से दोस्तों ये नो डाउट बहुत ही कमाल का डिवाइस होने वाला है। ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि सुपर एमोलेड पैनल के साथ में आता है, वन ट्वेंटी एट का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी आपको मिल जाता है, एक्सिनोस का थर्टीन एटी चिपसेट आपको दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर आपको छह हज़ार एम एच का बैटरी भी देखने को मिलेगा, फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में हमें ओ का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो लगभग सोलह हज़ार रुपये की प्राइस के हिसाब से दोस्तों नो डाउट बहुत ही कमाल का फोन है। आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप सैमसंग का कोई पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का फ़ोन लेने चाहते हैं तो हाँ आप इस डील को ग्रैब कर सकते हैं। और नीचे की तरफ चलते हैं दोस्तों, एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा दोस्तों हमें देखने को मिलता है अभी, जिसका करंट प्राइसिंग है एक लाख दो हज़ार तीन हज़ार रुपये के आसपास, और ये हमें डील में देखने को मिलेगा ऑलमोस्ट नाइन्टी फाइव थाउजेंड rupees की प्राइस में। तो अगर आपको इतना महंगा फ़ोन चाहिए तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। ए थर्टी फाइव की अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो चाहे इसका प्राइसिंग आपको बीस हज़ार बाईस हज़ार रुपये के आसपास मिले ना, तो भी आपको ये फ़ोन नहीं लेना चाहिए। वैसे इसका करंट प्राइसिंग अट्ठाईस उनतीस हज़ार रुपये होता है दोस्तों, लेकिन बीस हज़ार इक्कीस हज़ार बाईस हज़ार रुपये प्राइसिंग में भी आपको ये कंसिडर नहीं करना चाहिए। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन लेना ही है तो फिर आप एम थर्टी फाइव लीजिएगा इसके अलावा। जी हाँ, मैं आपको ऐसा सजेस्ट करता हूँ। ए फिफ्टी फाइव में भी दोस्तों कोई ज़्यादा दम नहीं है, लगभग एम थर्टी फाइव जैसे ही फीचर आपको मिलते हैं ए फिफ्टी फाइव में। और इसका प्राइसिंग अभी भी दोस्तों करीब तीस हज़ार से ऊपर है। सेल में हो सकता है आपको सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये प्राइस में मिले, लेकिन आपको यह फ़ोन भी कंसिडर नहीं करना चाहिए। अगर मैं बात कर रहा हूं दोस्तों एम फिफ्टीन फाइव जी की, तो अभी आपको मिलता है करीब साढ़े बारह से तेरह हज़ार रुपये प्राइसिंग में, और सेल में आपको ये दस साढ़े दस हज़ार रुपये की प्राइस में मिलेगा। इस फोन को आप कंसिडर कर सकते हैं अगर आपको सैमसंग का कोई दस ग्यारह हज़ार बारह हज़ार रुपये का फ़ोन चाहिए, क्योंकि सुपर एमोलेड पैनल आपको मिल जाता है, नाइन्टी एट का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी है, छः हज़ार एम एच का बैटरी भी है दोस्तों, कैमरा भी अच्छा है और सुपर एमोलेड पैनल भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो हाँ, आप इस फोन को कंसिडर कर सकते हैं इस प्राइस रेंज में।
S twenty one F की बात कर रहे हैं दोस्तों, पुराना फ़ोन हो चुका है, मत लीजिएगा अब। वैसे हो सकता है अब आपको ये लगभग पच्चीस हज़ार से कम की प्राइस में मिल जाए, लेकिन मैं आपको अब ये सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ। एस ट्वेंटी फोर फाइव जी की तरफ आप जा सकते हैं दोस्तों, अभी ये करीब हमें पचपन हज़ार रुपये की प्राइस में मिलता है और इस सेल में ये हमें under forty five thousand rupees की प्राइस में मिलने वाला है, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। ये मैं आपको जरूर सजेस्ट करूँगा। अगर आपको एक फ्लैगशिप फ़ोन चाहिए सैमसंग की तरफ से तो आप इस फोन की तरफ जा सकते हैं। और नीचे की तरफ चलते हैं, ये सैमसंग के फ़ोन थे दोस्तों। और नीचे की तरफ चलते हैं तो वन प्लस की तरफ से हमें ऑफर मिलने वाला है वन प्लस इलेवन आर पर, और कमाल का ऑफर मिलेगा दोस्तों। ये हमें अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में मिल सकता है। अच्छा फ़ोन है दोस्तों, हालांकि वन प्लस के फ़ोन में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों मदरबोर्ड को लेकर, ग्रीन स्क्रीन को लेकर, तो आप ये देख लीजिएगा। लेकिन हाँ, ये हमें अच्छी प्राइसिंग के साथ में मिलने वाला है। In fact under twenty five thousand rupees की प्राइस में वन प्लस इलेवन आर हमें देखने को मिल सकता है। वन प्लस ट्वेल्व की बात कर रहे हैं दोस्तों, जिसका प्राइसिंग अभी आपको ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास देखने को मिलता है और ये डील में हमें देखने को मिल सकता है दोस्तों लगभग पचपन हज़ार से लेकर अट्ठावन हज़ार रुपये के बीच में। जी हाँ, यहाँ पर आपको ह्यूज डिस्काउंट देखने को मिलेंगे वन प्लस के फ़ोन के ऊपर। तो अगर आपको एक फ्लैगशिप फ़ोन चाहिए वन प्लस की तरफ से तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी कहा, ग्रीन स्क्रीन और ऐसे काफ़ी सारे इशूज़ हमें देखने को मिल रहे हैं वन प्लस के फ़ोन में। अब आपको खरीदना है या नहीं ये आप डिसाइड कर लीजिए दोस्तों। बाकी हाँ, डील आपको अच्छी मिलने वाली है। लेकिन हाँ, इससे भी ज़्यादा दोस्तों अगर आपको वैल्यू फॉर मनी फ़ोन चाहिए तो वन प्लस ट्वेल्व आर की तरफ आप जा सकते हैं दोस्तों, जिसका प्राइसिंग अभी almost forty two forty three thousand है और ये हमें अंडर थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में मिलने वाला है। यहाँ पर अच्छा डिस्काउंट आएगा, तो हाँ आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आपको और कम प्राइसिंग में तो वन प्लस इलेवन आर मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर रिकमेंड कर दिया है। नॉर्ड सी फोर लाइट दोस्तों, यह फ़ोन मैं आपको बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। हालांकि पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये प्राइस में आए ना तो फिर आप आँख बंद करके ले सकते हैं, उस प्राइस में तो अच्छा फ़ोन है। लेकिन अगर इससे ऊपर की प्राइसिंग में आए ना तो फिर मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करता हूँ। और अगर मैं बात कर रहा हूँ सी फोर की तो ये करीब इक्कीस बाईस हज़ार रुपये प्राइस में आने वाला है, तो आप इसे भी कंसिडर कर सकते हैं, ये भी अच्छा ऑप्शन है। और नीचे की तरफ चलते हैं दोस्तों, iQOO के फ़ोन्स आप जानते हैं अच्छे फ़ोन्स अभी लॉन्च कर रहा है iQOO। तो जो iQOO Z nine S five G है जो कि लेटेस्ट लॉन्च है, हालांकि इस पर बहुत अच्छा डिस्काउंट आपको नहीं मिलेगा, प्राइसिंग लगभग बीस हज़ार रुपये है और अभी आपको मिल जाता है करीब साढ़े अठारह उन्नीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। यहाँ पर इस सेल में ये मिल सकता है सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये प्राइस में। वैसे प्राइस आ भी गया है इसका एक लीक में, तो सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये प्राइस में आपको after bank discount iQOO Z nine S five G मिल सकता है और ये अच्छा प्राइसिंग है दोस्तों इस डिवाइस के लिए। अगर हम और नीचे की तरफ चलते हैं तो इसका जो हायर वेरिएंट है iQOO Z nine S Pro, तो इसका प्राइसिंग अभी है करीब तेईस से चौबीस हज़ार रुपये प्राइस में और यहाँ पर भी अच्छा डिस्काउंट आपको मिलेगा, करीब इक्कीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। इक्कीस हज़ार रुपये प्राइस में वैसे मिलने वाला है दोस्तों iQOO Z nine S Pro, तो हाँ आप इसे कंसिडर कर सकते हैं, इस प्राइस में अच्छा फ़ोन होने वाला है। iQOO Z nine five G की बात कर रहा हूँ दोस्तों, जो कि अभी आपको मिलता है करीब उन्नीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। यहाँ पर भी अच्छा डिस्काउंट होगा दोस्तों, फ़ोन भी अच्छा है, डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड चिपसेट के साथ में आपको देखने मिलता है, मैंने काफ़ी बार रिकमेंड किया है और ये हमें मिलने वाला है लगभग सोलह हज़ार रुपये प्राइसिंग में। तो पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का बजट है, तो हाँ आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं।
और नीचे की तरफ चलते हैं दोस्तों iQOO Z9 Lite 5G जो कि एक बजट फ़ोन है, अभी आपको मिल जाता है करीब ग्यारह हज़ार रुपये प्राइसिंग में, अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में आपको मिलेगा दोस्तों iQOO Z9 Lite 5G, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। iQOO Z9s दोस्तों करीब तेरह हज़ार रुपये आपको मिलता है, यहाँ पर भी यह फ़ोन बारह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में आने वाला है। तो हाँ, iQOO के अच्छे फ़ोन्स हैं दोस्तों, सारे ही अच्छे फ़ोन्स हैं, वैल्यू फॉर मनी फ़ोन्स वैसे भी आपको मिलते हैं जनरल प्राइसिंग के अकॉर्डिंग भी, लेकिन जब डिस्काउंट आपको और मिल जाता है तो ये और अच्छे वैल्यू फॉर मनी बन जाते हैं। तो हाँ, आप इन फ़ोन्स को कंसिडर कर सकते हैं। iQOO Neo 9 Pro दोस्तों, अगर आपको फ्लैगशिप फ़ोन चाहिए, हालांकि मैं आपको ये बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि इस प्राइस में फिर आपके पास और अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हैं, तो हाँ आप चेक कर लीजिएगा, इन पर भी अच्छा डिस्काउंट आएगा। iQOO Z7 Pro दोस्तों जो पुराना फ़ोन हो चुका है, अभी आपको लगभग बाईस हज़ार रुपये का मिलता है, इक्कीस हज़ार रुपये का प्राइसिंग भी आता है कई बार, लेकिन इस फ़ोन पे दोस्तों और भी अच्छा डिस्काउंट मिलेगा, ये करीब अट्ठारह हज़ार रुपये प्राइसिंग में आपको मिल सकता है दोस्तों। तो आप चेक कर लीजिएगा कि iQOO Z9 लेना है या फिर iQOO Z7 Pro लेना है। वैसे iQOO Z7 Pro भी अच्छा फ़ोन है, ये भी आपको Dimensity 7200 chipset के साथ में मिलेगा। कैमरा हालांकि बहुत अच्छा नहीं है, कैमरा आपको iQOO Z9 का बेहतर देखने को मिलता है, तो आप चेक कर लीजिएगा दोस्तों, मेरे हिसाब से ये भी बेहतर फ़ोन है, लगभग अट्ठारह हज़ार रुपये इसका प्राइस होने वाला है। नीचे की तरफ चलते हैं दोस्तों तो आती है Realme की नार्जो सीरीज़, और यहाँ पे तो वैसे ही अच्छे डिस्काउंट अवेलेबल होते हैं दोस्तों, लेकिन सेल में आपको ये और अच्छी प्राइसिंग के साथ में मिलने वाला है। स्टार्ट करते हैं Realme Narzo 70 Pro 5G के साथ में, जिसका प्राइसिंग अभी कूपन डिस्काउंट के बाद करीब सोलह हज़ार साढ़े सोलह हज़ार होता है, और इस सेल में हमें ये मिलने वाला है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में। तो अच्छा फ़ोन है दोस्तों ये भी, एमोलेड पैनल भी आपको मिल जाता है, Sony I M X eight nine zero sensor के साथ में कैमरा भी अच्छा मिलता है, और इस फोन को मैं काफ़ी बार रिकमेंड भी कर रहा हूँ दोस्तों। तो हाँ, आप इस डील को भी ग्रैब कर सकते हैं दोस्तों, ये अच्छा डिवाइस है। Realme GT 60 की तरफ जा सकते हैं, जो कि आपको अभी भी छब्बीस हज़ार रुपये प्राइस में मिल जाता है, और भी कम प्राइसिंग में ये अवेलेबल होगा दोस्तों, अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में भी आपको Realme GT 60 मिलने वाला है, Snapdragon seven plus gen three chipset के साथ में, सुपर एमोलेड पैनल, कमाल का फोन है दोस्तों, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। अगर हम बात कर रहे हैं नार्जो 61 की, तो ये फोर जी फोन है, खैर इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूंगा मैं। नार्जो 70X आपको कम प्राइस में मिलेगा, लगभग दस हज़ार रुपये प्राइसिंग में, और इस प्राइस में दोस्तों ये भी अच्छा ऑप्शन है। Narzo N sixty five five G की बात कर रहा हूँ तो इसे भी आप चेक कर सकते हैं, फाइव जी फोन है, करीब दस हज़ार रुपये प्राइसिंग आपको इसका भी मिलने वाला है। और नीचे की तरफ चलते हैं दोस्तों Xiaomi 14 CV जो कि अभी आपको मिलता है ऑलमोस्ट फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में, इसका प्राइसिंग लगभग पैंतीस से लेकर अड़तीस हज़ार रुपये के बीच में होने वाला है। तो अगर आपको Xiaomi पे खर्च करने हैं चालीस हज़ार रुपये तो आपको ये डील भी मिलेगी। और नीचे की तरफ चलते हैं दोस्तों Redmi 13 5G जो कि आपको मिलता है अभी तेरह हज़ार रुपये प्राइसिंग में, इसका प्राइसिंग अंडर ट्वेल्व थाउजेंड होने वाला है, हो सकता है ग्यारह हज़ार पाँच सौ बारह हज़ार रुपये के आसपास मिल जाए, तो ये भी ठीक ऑप्शन है दोस्तों। Redmi Note 13 5G की बात कर रहे हैं दोस्तों तो इसका प्राइसिंग अभी है सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार रुपये, और डील में आपको मिल सकता है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में। यह फ़ोन मैं आपको बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि और काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल है दोस्तों पंद्रह हज़ार की प्राइसिंग में। बाकी हाँ, अगर आपको Redmi का फ़ोन चाहिए तो फिर ये ठीक फ़ोन है।
नोट थर्टीन प्रो प्लस की बात कर रहे हैं दोस्तों, जो कि आपको मिलता है करीब तीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। कई बार डिस्काउंट आ जाता है तो सत्ताईस हज़ार में मिल जाता है, लेकिन इस सेल में दोस्तों ये under twenty five thousand rupees की प्राइस में आपको मिलेगा। बहुत ज़्यादा मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि इस प्राइस में फिर और काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल हो जाते हैं दोस्तों। थर्टीन सी फाइव जी की बात कर रहे हैं तो अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में मिलने वाला है दोस्तों। वैसे इसका प्राइस दस हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास होता है। ठीक ऑप्शन है अगर आपको कम प्राइस का कोई एक बजट स्मार्टफोन चाहिए तो। पोको की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो सबसे पहला फ़ोन है Poco X six Neo five G. अभी आपको मिल जाता है पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, लेकिन इस सेल में दोस्तों काफ़ी अच्छे डिस्काउंट के साथ में अवेलेबल हुआ। हो सकता है बारह से तेरह हज़ार रुपये के बीच में आपको ये मिल जाए। तो हाँ, इस प्राइस में दोस्तों ये कमाल का ऑप्शन हो सकता है क्योंकि सुपर एमोलेड पैनल भी आपको यहाँ पे मिलता है। डायमेंसिटी six zero eight zero chipset के साथ में ठीक से परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगा। अगर हम बात कर रहे हैं और दूसरे फ़ोन्स की तो पोको सी सिक्सटी फाइव है, एम सिक्स फाइव जी है, M six, M six pro five G भी है दोस्तों, जो कि कमाल का फ़ोन है। ये भी हमें अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में तो ऑलरेडी मिलता है। हो सकता है कि और अच्छा डिस्काउंट है। और हाँ, Poco X six five G दोस्तों, जिसका प्राइसिंग अभी अट्ठारह हज़ार रुपये है, ये भी हो सकता है कि आपको पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये प्राइस मिल जाए, तो आप इसे भी कंसिडर कर सकते हैं। टेक्नो के फ़ोन्स की दोस्तों हम बहुत ज़्यादा बात अभी नहीं कर रहे हैं, जब इसका प्राइसिंग सामने आ जाएगा। हालांकि अच्छे डिस्काउंट टेक्नो देता है, तो अगर जब इसका प्राइसिंग सामने आ जाएगा तब आपको इसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल में बता देंगे। ऑनर का टू हंड्रेड फाइव जी दोस्तों अच्छी प्राइसिंग के साथ में अवेलेबल होगा। हो सकता है कि करीब आपको बाईस तेईस हज़ार रुपये प्राइस में मिल जाए। जी हाँ, चेक करना होगा क्योंकि ऑनर भी हमें अच्छे डिस्काउंट देता है सेल्स के ऊपर। तो अगर बाईस तेईस हज़ार रुपये का प्राइसिंग आएगा दोस्तों तो डेफिनेटली फिर यह भी अच्छी डील बन सकती है। ये थे दोस्तों अमेजन की डील्स। इन सभी फ़ोन्स पे दोस्तों आपको ऑफर मिलेंगे। प्राइसिंग में आपको अप्रोक्सीमेटली बता दी है, कुछ की कंफर्म प्राइसिंग भी बताई है। बाकी जब इनका प्राइसिंग रिवील होगा तो डिटेल में तो बात करेंगे, लेकिन हाँ मैंने आपको बता दिए हैं कि कौन से फ़ोन कंसिडर करने चाहिए इस डील में और कौन से नहीं। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद आपको ये पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे हैं। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।